Hello friends, welcome to your channel Catalyst Soni and this is Soni Singh. Friends, आज के चार बजे के क्लास में मैंने आपको जैसे बताया था आज मैराथन क्लास होगा। ये लखनऊ यूनिवर्सिटी, रज्जू भैया यूनिवर्सिटी, ये सारे जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, इवन मैं बोलूँगी कि बिहार के यूनिवर्सिटी के लिए भी ये ज़रूरी है, क्योंकि उसमें भी ये क्वेश्चन जो है शिक्षा का अर्थ क्या है वो आता है एंड परिभाषा। आगरा यूनिवर्सिटी में भी कंटेम्प्रेरी में दिया हुआ है तो उनके लिए भी है, लेकिन स्पेशली ये जो है लखनऊ और रज्जू भैया के लिए है। तो ये दोनों स्टूडेंट जो इन दोनों यूनिवर्सिटी के हैं वो आज का क्लास ज़रूर देखें, उनका एग्ज़ाम भी अभी सामने में है। तो ये जो है लखनऊ एंड रज्जू भैया यूनिवर्सिटी के स्पेशल रिक्वेस्ट पे आया है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया है, तब जाकर यह मैराथन क्लास ला रहे हैं। फिलहाल अगर मैं बता दूं तो बिहार की यूनिवर्सिटी के contemporary in of contemporary Indian education में ये है, आगरा यूनिवर्सिटी का कंटेम्प्रेरी इंडियन एजुकेशन में है। तो ये सारे टॉपिक जो है उन लोगों में भी है, बस बुक का नाम अलग है। और अगर लखनऊ में है तो philosophical and psychological perspective of education में है। ये लंबा नाम था इसलिए मैंने इसको शॉर्ट में लिखा है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। ये चैनल बिल्कुल आपके लिए काम करता है, बीएड के क्लास से रिलेटेड, टीचिंग से related, C TET, B TET, BEd entrance, ये सारी तैयारी जो है आपको इस चैनल पर करवाई जाती है। इवन इससे रिलेटेड हर इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए, कोई भी इन्फॉर्मेशन, तो आप यहाँ से आप ले सकते हैं। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर भी कीजिए। सो स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। शिक्षा का अर्थ एवं परिभाषा। सबसे पहले है कि एजुकेशन क्या है और इसके डेफिनेशन। देखिए ये क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट रहता ही रहता है। तो लखनऊ यूनिवर्सिटी एंड रज्जू भैया यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट, ये बात आप मान के चलिए, ये क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ आगरा एंड बिहार के लिए, तो ये क्वेश्चन आप लोग भी मान के चलिए कंटेम्प्रेरी में रहेगा ही रहेगा। तो शिक्षा का अर्थ क्या है या परिभाषा क्या है, या आप शिक्षा से क्या समझते हो, शिक्षा क्या है, इस तरह के क्वेश्चन रहेंगे तो आपको ये करना है। सबसे पहले तो जो मैंने आपको बताया कॉमनली नोइंग फैक्ट में हम उसका आंसर देते हैं। अनेक विद्वानों ने विभिन्न प्रकार से शिक्षा की परिभाषा दी है। समय के साथ साथ शिक्षा की परिभाषा भी बदलती रही है। वैदिक काल में शिक्षा सर्वांगीण विकास का एक अंग था। मध्यकाल में शिक्षा का अर्थ संकुचित हुआ, वह धर्म से जुड़ गया। आधुनिक युग में शिक्षा का उद्देश्य सर्वांगीण विकास की ओर बढ़ता जा रहा है। देखिए ये किस तरह से शिक्षा को, एजुकेशन को जो है दिखाया गया है। सबसे पहले हम स्टार्ट करें एजुकेशन का पहला फील्ड जो हम देखते हैं कब, वैदिक काल में। वैदिक काल में शिक्षा का क्या उद्देश्य रखा गया था, ओवरऑल डेवलपमेंट। वैदिक काल में क्या था, ओवरऑल डेवलपमेंट। फिर उसके बाद जो है हमारा आया क्या, मध्यकाल, यानी कि जो मिड मेडवेल।
टाइम आया उसमें हमारा शिक्षा जो है संकुचित हो गया, उसमें हमारे एजुकेशन का डेवलपमेंट नहीं हो पाया। फिर अभी की बात करें यानी कि मॉडर्न टाइम की, तो अब जो है मॉडर्न टाइम में एजुकेशन डेवलप कर रहा और फिर से इसका वही उद्देश्य हो गया है ओवरऑल डेवलपमेंट, यानी कि जो हमारा पहले था यानी कि वैदिक काल में जो था वही चीज़ें जो है अब आधुनिक युग में भी हो रही है। तो ये आप चेंजेस देखेंगे शिक्षा में। अब हम देखते हैं परिभाषा जो कि हमारे फिलोसफर्स ने दी है। सबसे पहला परिभाषा है डॉक्टर राधाकृष्णन ने। डॉक्टर राधाकृष्णन ने कहा है कि शिक्षा व्यक्ति को और सामाजिक की सामाजिक सर्वोन्मुखी विकास की सशक्त प्रक्रिया है। इनका कहना है कि जो एजुकेशन है किसी भी व्यक्ति के पूरी तरीके से यानी सभी तरीके से सभी मुख की तरफ से आगे बढ़ने का और डेवलपमेंट का जो है एक प्रोसेस है, एक सशक्त प्रोसेस है। फिर हमारे डॉक्टर थॉमस ने कहा है शिक्षा भारत में विदेशी नहीं है, ऐसा कोई भी देश नहीं है जहां ज्ञान के प्रति प्रेम इतने प्राचीन समय में प्रारंभ हुआ हो या जिसने इतना स्थायी और सशक्त प्रभाव को उत्पन्न किया हो। वैदिक युग के साधारण कवियों से लेकर आधुनिक युग के बंगाली दार्शनिक तथा शिक्षक एवं विद्वानों की एक अविरल परंपरा रही है। डॉक्टर थॉमस ने बताया है कि इंडिया में जो एजुकेशन है वो कोई नया नहीं है। ऐसा नहीं है कि इंडिया में जो ब्रिटिशर्स जो है वो एजुकेशन लेकर के आए, शिक्षा लेकर के आए हैं, नहीं। सबसे प्राचीन अगर शिक्षा बोली जाए तो वो इंडिया का ही है, भारत में ही है, जो पुराने समय से जो है चली आ रही है। जो अगर हम वैदिक युग से बात करें उस टाइम से शिक्षा को लेकर के भारतवासियों का प्यार झलकता है, जो कि और किसी देश में नहीं है। ठीक है, अब ये क्वेश्चन आप ध्यान से देखिएगा। एक दो स्टूडेंट मुझसे पूछ रहे थे, मैम ये जो क्वेश्चन आता है शिक्षा का व्यापक अर्थ और संकुचित अर्थ ये क्या होता है। देखिए व्यापक अर्थ का मतलब होता है वाइडर मीनिंग, कि कितना वाइड हो सकता है शिक्षा। तो ये क्वेश्चन अलग से नोट्स लिखने को आ जाता है कि शिक्षा का व्यापक अर्थ लिखिए, तो उस समय ये लिखेंगे। व्यापक अर्थ का मतलब होता है कि कितने पुराने टाइम से चला आ रहा है, उस समय कैसा था और अभी जो चल रहा है उस समय कैसा था, बीच में कैसा था, ये सारी चीज़ों का डिस्क्रिप्शन आप उसमें दें, ये होता है वाइडर। वैदिक कालीन शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया थी, जिसके लिए व्यापक दृष्टिकोण से अवधि की सीमा निश्चित नहीं थी। वैदिक काल में शिक्षा आयु के साथ साथ समानांतर चलती थी, जैसी आयु वैसी शिक्षा। वैदिक कालीन शिक्षा में कक्षा वर्ग का महत्व नहीं था। वैदिक कालीन शिक्षा जीवन, राजनीतिक, सामाजिक, संगीत आदि पर आधारित थी। आधुनिक शिक्षा, जो अभी की हम शिक्षा की बात करें तो ये क्लास, वर्ग तथा आयु के आधार पर वर्गीकृत किया जा चुका है, जिसके कारण शिक्षा के स्तर में कमी आई है।
वैदिक कालीन शिक्षा जीवन पर्यंत चलती रहती थी, मनुष्य जीवन पर्यंत विद्यार्थी का जीवन जीता था। ये इस तरह से जो है ये व्यापक अर्थ में अगर इसका हम परिभाषा बोले तो ये होगा। डॉक्टर ए एस अल्तेकर के अनुसार, डॉक्टर ए एस अल्तेकर ने क्या बोला है, वैदिक युग से लेकर आज तक भारत में शिक्षा का मूल तात्पर्य यह रहा है कि शिक्षा प्रकाश का वह स्रोत है जो जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में हमारा सच्चा पथ प्रदर्शक करती है। मतलब अगर हम इन शॉर्ट अगर बोले कि डॉक्टर ए एस अल्तेकर क्या कहना चाहते हैं, तो डॉक्टर ए एस अल्तेकर ये कहना चाहते हैं कि जो शिक्षा है वो आज से नहीं, वैदिक युग से और अभी तक हमारे लिए एक ट्रू गाइड का काम करती है, सच्चे पथ प्रदर्शक का काम करती है, जो हमारे हर क्षेत्र में, हमारे लाइफ के हर क्षेत्र में जो है हमारा पथ प्रदर्शक करती है शिक्षा। ठीक है, तो इस तरह से आपको तीन परिभाषाएं मिल गई, तीन फिलोसफर्स के। एक ये कॉमनली नोइंग फैक्ट था, यहाँ पे व्यापक अर्थ मिल गया। अब हम देखेंगे शिक्षा के संकुचित अर्थ। अब जब पूछता है कि शिक्षा का संकुचित अर्थ लिखिए, नैरोअर मीनिंग ऑफ एजुकेशन लिखिए, तो वैदिक काल में शिक्षा का जिस प्रकार व्यापक रूप से महत्व था, उसी प्रकार शिक्षा का संकुचित रूप भी था। वैदिक कालीन शिक्षा का एक संकुचित अर्थ भी था, जिसके अनुसार शिक्षा के तात्पर्य उस शिक्षा से था जो बालक अपने प्रारंभिक जीवन के कुछ वर्षों तक गुरुकुल में रहकर गुरु का सानिध्य पाकर ब्रह्मचर्य जीवन को व्यतीत करता था और अपने गुरु से शिक्षा प्राप्त करता था। इस दौरान वह केवल उच्च शिक्षा को ही प्राप्त करता था जो उसके जीविकोपार्जन के लिए काफ़ी नहीं था, अर्थात शिक्षा संकुचित रूप में प्राप्त करता था। मतलब संकुचित रूप से ये है कि शिक्षा में भी जो एजुकेशन हमें मिलती थी उसमें भी कुछ कमियां थी जो हमारे हमारे लाइफ के रियल लाइफ में आ, हमारे सर्वाइवल के लिए, हमारे अपने पालन पोषण या अपने परिवार के पालन पोषण के लिए क, आ, पूरी तरीके से अप्रोप्रिएट नहीं हो पाती थी, सफिशियंट नहीं हो पाती थी, तो वो संकुचित हो गया। इस शिक्षा का अर्थ औपचारिक शिक्षा से जो अधिकांश तक उसको पुस्तक के द्वारा प्राप्त होती थी। मनुष्य ज्ञान के विभिन्न अंगों का अध्ययन करने के उपरांत भी अशिक्षित रह जाता था। वास्तविक शिक्षा जीविकोपार्जन की समस्या को हल नहीं करती थी, किंतु शिक्षा केवल जीविकोपार्जन ही नहीं, इस प्रकार शिक्षा प्रकाश प्रकाश अंतर्दृष्टि तथा संस्कृति को प्रदान करते हुए हमें स्वावलंबी तथा आत्मनिर्भर नागरिक बनाती थी। तो इस तरह से ये आपका आया कंक्लूजन, जो आप मुझसे हमेशा पूछते रहते हो कि मैम किस तरह से हम निष्कर्ष देंगे। तो इतने डेफिनेशन के बाद आपका आ जाएगा अगर ये डेफिनेशन, और उसके बाद आपको कंक्लूजन लिखना पड़ा तो आप कंक्लूजन लिखोगे लिखोगे। इस तरह से ऊपर की सभी चीज़ों को देखकर हम कह सकते हैं कि वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत शिक्षा का तात्पर्य उस प्रक्रिया या अंतर्ज्योति तथा शक्ति से है जो विद्यार्थी के सर्वांगीण या व्यक्तित्व के विभिन्न पहलुओं जैसे शारीरिक, बौद्धिक एवं आध्यात्मिक पहलुओं को संतुलित विकास करती थी। यह आपका निष्कर्ष है, आप किसी भी तरीके से दे सकते हो। जो ऊपर में लिखा हुआ उसी के आधार पर अपना सारांश कंक्लूजन निकाल के दोगे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन जो आता है इसमें आता है प्रकृति को लेकर, शिक्षा के नेचर को लेकर के कि शिक्षा की प्रकृति को लिखिए। ये एक क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। ये मान लीजिए एक क्वेश्चन आ गया तो ये आपका हो गया। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से आ जाएगा, हो सकता है ये दोनों क्वेश्चन मिला करके आ जाए। तो सेकंड क्वेश्चन यहाँ हो गया शिक्षा की प्रकृति। शिक्षा एक जीवन पह, पहली इसकी प्रकृति यानी पहला जो होगा, शिक्षा एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। ये कंटिन्यूअस आपके लाइफ लॉन्ग चलने वाला प्रोसेस है। शिक्षा की प्रकृति का अध्ययन करने से हमें पता चलता है कि शिक्षा एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। जीवन पर्यंत हम शिक्षा ग्रहण करते रहते हैं तथा हमारे जीवन काल में हमारे द्वारा ग्रहण की गई शिक्षा हर मुकाम में हमारे काम आती है। देखिए मैं आपको बता दूं, क्योंकि आप लोग के पास अब टाइम कम है, एग्ज़ाम आप लोग का सामने है, तो आप लोग को मैं बता दूं, आप लोगों को जो है ये जो एक्सप्लेनेशन है वो लर्न नहीं करना है। जो मीनिंग, जो आपको ये पॉइंट दिया गया है उसको समझ लीजिए और उसको लर्न कीजिए और उसका एक्सप्लेनेशन अपने आधार पर, अपने सेंटेंस फॉर्मेशन के आधार पर कर दीजिएगा। आप छोटे बच्चे तो आप हैं नहीं कि आपको एक्सप्लेनेशन भी सिखाया जाए कैसे सेंटेंस फॉर्म किया जाता है, वाक्य कैसे बनाया जाता है, वो तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इसका सिर्फ और सिर्फ पॉइंट यानी हेडिंग आप करोगे। हेडिंग में शिक्षा एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, Education is life long process, ठीक है। अब इसका मीनिंग तो आप समझ ही रहे हो कि आपके जब तक आप जीवित रहते हो तब तक ये प्रक्रिया चलती है। अब इसको अपने द्वारा जो है अपने शब्दों में इसको लिख दोगे। दूसरा पॉइंट है शिक्षा एक व्यवस्थित प्रक्रिया है, मतलब ऑर्गेनाइज्ड प्रोसेस है, राइट। अब ऑर्गेनाइज्ड प्रोसेस का मतलब क्या होता है, देखिए व्यवस्थित प्रक्रिया से तात्पर्य यह है कि शिक्षा एक निश्चित मानदंडों पर कार्य करती है। इसकी संरचना पूर्व निर्धारित होती है। शिक्षा का एक ढांचा तैयार किया जाता है तथा उस ढांचे के अनुसार विभिन्न संस्थान इसका अनुसरण करते हैं। शिक्षा एक व्यवस्थित प्रक्रिया है, इसका मतलब ये हुआ कि एक ऑर्गेनाइज्ड प्रोसेस है। अब देखिए हर स्कूल में, हर ऑर्गेनाइजेशन में जो शिक्षा दी जा रही है, इंस्टीट्यूशन में जो शिक्षा दी जा रही है, क्या वो अपने मन से देते हैं? नहीं।
एक करिकुलम उसके लिए बनाया गया है ना, पाठ्यक्रम बनाया गया है, तो वो व्यवस्थित वो पाठ्यक्रम कौन बनाया है? सरकार बनाई है, उसी के अनुसार चलना है, ये बता चुकी है। तो ये सारी चीज़ें जो बनाया जाता है, एक प्लानिंग की जाती है कि कौन से क्लास में कौन सी शिक्षा देनी है, किस तरह से लेसन प्लान बनाना है, टीचर्स का क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, किस <clears throat> किस तरह का जो एजुकेशन बच्चों को देना है, ये सारी चीज़ें जो प्लानिंग की जाती है इसी को बोलते हैं व्यवस्थित प्रक्रिया। ये एक प्रक्रिया यानी एक ऐसा ऑर्गेनाइज्ड प्रोसेस है जिसके द्वारा ये शिक्षा गुजरती है। तो ठीक है, शिक्षा एक व्यवस्थित प्रक्रिया है। तीसरा है शिक्षा व्यक्ति और समाज का विकास है। अब ये तीसरा जो नेचर यानी प्रकृति, अच्छा हाँ एक और चीज़, ये जो शिक्षा की प्रकृति लिखा गया है वहाँ पे शिक्षा की विशेषता बोल करके भी ये क्वेश्चन आता है। तो अगर प्रकृति बोले या विशेषता बोले आपका आंसर यही होगा। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि शिक्षा व्यक्ति और समाज का विकास है, बिल्कुल सही। अगर शिक्षा व्यक्ति लेता है, कोई पर्टिकुलर व्यक्ति को शिक्षा मिलती है तो उसका तो विकास हो ही रहा है, और वही व्यक्ति जो है समाज में रहता है। मान लीजिए कि ये व्यक्ति है, ठीक है, और इसको जो है शिक्षा मिली, इसको एजुकेशन मिला, ये वेल सेटल्ड हो गया या इसको नॉलेज हुआ, ज्ञान हुआ, और यह ये व्यक्ति जो है इस समाज में रहता है, इस समाज में रहता है, इस समाज में बहुत सारे लोग रह रहे हैं, इसी में ये भी रहता है। तो ये व्यक्ति अगर खुद शिक्षित हुआ तो इस समाज में रहता है जहाँ पे ऐसे ऐसे लोग हैं, इसको भी तो शिक्षित करेगा, तो समाज का विकास तो अपने आप हो जाएगा और समाज के विकास में ये भी तो योगदान करेगा। तो इसीलिए बोला जाता है कि शिक्षा जो है एक व्यक्ति और समाज का विकास है। अब यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया गया है, आप पढ़ भी सकते हैं। शिक्षा से न केवल किसी व्यक्ति विशेष का अपितु पूरे समाज का विकास होता है। एक शिक्षित व्यक्ति अपने आसपास रहने वाले समाज के लोगों को भी सदाचार एवं सद्व्यवहार की शिक्षा देता है। एक शिक्षित व्यक्ति अपने साथ साथ समाज को भी विकास की ओर ले जाता है। अतः यह कहना गलत नहीं होगा कि शिक्षा व्यक्ति और समाज का विकास है। चौथा हमारा है शिक्षा व्यवहार का संशोधन है। हम शिक्षा के द्वारा किसी व्यक्ति विशेष के व्यवहार में परिवर्तन ला सकते हैं। संशोधन का मतलब क्या है? संशोधन का मतलब होता है मॉडिफिकेशन, उसका एडिट करना। मान लीजिए किसी के बिहेवियर में कुछ कमियां नजर आती है तो उस कमियों को दूर कर देना, वो संशोधन होता है। तो हम एजुकेशन के द्वारा वो आ, किसी के भी आदमी जो एजुकेशन ले रहा है, जिसको शिक्षा मिल रही है, वो अपने बिहेवियर में, उसके व्यवहार में जो भी कमियां होती हैं वो उसको निकाल देता है, तो उसका उसके व्यवहार में संशोधन हो जाता है।
शिक्षा एक प्रशिक्षण है, एजुकेशन एक ट्रेनिंग है, बिल्कुल ट्रेनिंग है। आप बोलेंगे कि आपको इसी तरह से शिक्षा मिल गई, आप आंख बंद किए और आपको पूरा नॉलेज आ गया, <coughs> तो ये तो पॉसिबल है नहीं। इसके लिए तो आपको पर्टिकुलरली ट्रेनिंग दी जाती है आपके टीचर के द्वारा, आपके माता पिता के द्वारा, जो भी जिनके भी द्वारा आप ले रहे हो, तो ये एक ट्रेनिंग है। शिक्षा एक प्रशिक्षण है। और प्रशिक्षण से तात्पर्य यह है कि किसी भी कार्य को करने के लिए हमें प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। मनुष्य की इंद्रियों, मस्तिष्क एवं आदतों का निर्माण समाज के अनुसार किया जाता है तथा इस प्रकार के परिवर्तन या निर्माण व्यक्ति को प्रशिक्षण देकर लाए जाते हैं। फिर है गतिशील प्रक्रिया। <clears throat> ये एक जो है गतिशील का मतलब होता है कभी नहीं रुकने वाली, हमेशा चलते रहने वाली प्रक्रिया है। शिक्षा एक स्थैतिक नहीं बल्कि एक गतिशील प्रक्रिया है। शिक्षा में समय के साथ सदैव परिवर्तन आते रहते हैं। यह समय और समाज की मांग के अनुसार बदलती रहती है। यह बालक में समय के अनुसार बदलाव एवं परिस्थिति के अनुसार परिवर्तन एवं विकास करती है। शिक्षा का सदैव कोई ना कोई लक्ष्य रहता है तथा कोई भी व्यक्ति उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए खुद को उसके प्रति पूर्ण रूप से समर्पित कर देता है। बिल्कुल, अगर हमें किसी भी चीज़ से फ़ायदा हो रहा है तो हम तो अपने आप को उसके लिए समर्पित करेंगे ही। तो शिक्षा हमेशा चलते रहने वाली प्रक्रिया है, गतिशील है, जिसमें हमेशा परिवर्तन भी आते रहता है। शिक्षा सर्वांगीण विकास है। जिसको भी शिक्षा मिलती है उसके ओवरऑल डेवलपमेंट की बात की जाती है। ओवरऑल डेवलपमेंट से मतलब आप लोग समझते हो क्या होता है? ओवरऑल डेवलपमेंट का मतलब होता है फिजिकल डेवलपमेंट, शारीरिक विकास, मानसिक विकास, मेंटल डेवलपमेंट, संवेगात्मक जिसको हम लोग इमोशनल डेवलपमेंट बोलते हैं, सामाजिक यानी सोशल डेवलपमेंट, सभी तरह का डेवलपमेंट जो है एक बच्चे में जब होता है तो उसको हम सर्वांगीण विकास बोलते हैं। तो सर्वांगीण का अर्थ पूर्ण रूप से, अतः सर्वांगीण विकास का अर्थ हुआ व्यक्ति का पूर्ण विकास। यहाँ पे दिया हुआ है मानसिक, शारीरिक, सामाजिक, हर तरह से विकसित करती है शिक्षा। तो ये हमारे सात जो हुए, <clears throat> ये हमारे सेकंड क्वेश्चन का हुआ शिक्षा की प्रकृति या फिर यहाँ पे बोले तो विशेषता, ठीक है, जिसको हम इंग्लिश में जो बोलते हैं वो बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक, और हिंदी में जो बोलते हैं वो बोलते हैं विशेषता। चलिए लिख दिया मैंने, ठीक है, ये दोनों तरीके से आ सकता है। तीसरा क्वेश्चन होता है शिक्षा का कार्य क्षेत्र, ये क्वेश्चन पूछता है।
शिक्षा के कार्य क्षेत्र के संदर्भ में कहा जाता है मनुष्य और जीवन के मध्य जो कुछ भी आता है वो शिक्षा के कार्य क्षेत्र में शामिल है। यानी कि मनुष्य और जीवन, यानी कि इंसान के लाइफ में, इंसान और लाइफ के बीच में, देखिए इंसान का मान लीजिए एक बॉडी पड़ा हुआ है, उसमें अभी जान नहीं है, और इंसान के बॉडी के में जान जैसे ही आ जाता है, उसमें जीवन जैसे ही आ जाता है, तो उन दोनों के बीच में जो कार्य क्षेत्र होता है वो शिक्षा है। यानी कि सभी कार्य क्षेत्र में शिक्षा शामिल है। शिक्षा एक शैक्षणिक अनुशासन के रूप में है। पूर्ण अकादमिक अनुशासन की कसौटी पर खरा उतरने के लिए शिक्षा के शैक्षणिक अनुशासन की निम्न विशेषताओं को सम्मिलित करता है। देखिए शैक्षणिक अनुशासन का मतलब समझिए पहले, मतलब एक एकेडमिक डिसिप्लिन के रूप में पूरी तरीके से आपको किस तरह से पढ़ाई करना है वो। तो अब इसमें देखिए कौन-कौन से पॉइंट और दिए गए हैं। सुदृढ़ सैद्धांतिक आधार, मतलब आपको जो भी चीज़ें शिक्षा के तौर पे मिले वो सैद्धांतिक हो, किसी न किसी प्रिंसिपल पे आधारित हो, उसका प्रूफ हो, वो जो है एक ट्रेनिंग के द्वारा एक उद्देश्य को देख करके दिया जाए, उसको जो है हम लोग सुदृढ़ सैद्धांतिक आधार कहते हैं। जैसे पहले बोल दिया जाता था ना कि आ, हमें जो है इस तरह से झूठ नहीं बोलना चाहिए, ठीक है, ये नैतिक चीज़ें हैं, लेकिन हमने बोल दिया झूठ नहीं बोलना चाहिए। हमें हमारे बड़े कुछ भी आकर के बोल के चले जाते थे कि उधर मत जाओ, वहाँ पे जाना गलत है। हम पहले जो है क्वेश्चन नहीं करते थे, क्वेश्चन करते भी थे तो हमें आंसर यही मिलता था कि ठीक है मैं बोल रहा हूँ ना, नहीं जाना है। लेकिन शैक्षणिक अनुशासन यानी कि एजुकेशनल डिसिप्लिन से मतलब ये होता है कि हमें जो चीज़ें सिखाई जा रही हैं वो हमें बताया जाए कि क्यों, उसका सिद्धांत क्या है, उसके वो किस प्रिंसिपल पर आधारित है, तो उस क्यों का भी आंसर हमें दे दिया जाए ताकि हम उस बात को अपने ध्यान में रखें क्यों की वजह से। तो ये होता है सैद्धांतिक आधार। दूसरा होता है वैज्ञानिक आधार। शिक्षा के अंतर्गत घटनाओं एवं तथ्यों के बारे में ज्ञान वैज्ञानिक विधि से प्राप्त होते हैं। शिक्षा में वैज्ञानिक अध्ययन के लिए अपनाई गई प्रमुख विधियों के संभावित क्रम का अनुपालन किया जाता है। ठीक है, फिर है मापन का सुग्राही उपकरण। शिक्षा में प्रायोगिक अध्ययनों में अत्यंत संवेदनशील उपकरण यानी कि इर्गोमीटर, जैवयांत्रिक सॉफ्टवेयर द्वारा गौण अंतरों का पता लगाया जाता है तथा वर्णनात्मक एवं अन्य अध्ययनों में वैधता एवं विश्वसनीयता के परिशुद्ध माप के लिए विभिन्न सांख्यिकी तरीकों का उपयोग किया जाता है। विशिष्ट सीमाएं, शिक्षा में भी अन्य विषय क्षेत्रों की भांति गठन के दो रूप हैं, एक तो सामान्यीकरण है, एक तो विभेदीकरण है। सामान्यीकरण के अंतर्गत अन्य अन्य विषय क्षेत्रों से जानकारियों को ग्रहण किया जाता है और विभेदीकरण की प्रक्रिया के अंतर्गत अन्य विषय क्षेत्रों से प्राप्त असंबंधित जानकारियों का विभेद करके केवल संबंधित जानकारियों एवं अवधारणाओं को अध्ययन क्षेत्र में शामिल किया जाता है। तो ये हुआ। तो ये चीज़ें जो हैं आपकी, ये आ जाएगा आपका शिक्षा के शैक्षणिक अनुशासन के रूप में। शिक्षा का जितना भी कार्य क्षेत्र होता है वो डिसिप्लिन वे में काम करता है और उसकी सीमाएं जो है यही है। एकीकृत विषय क्षेत्र एवं पाठ्यक्रम, जो भी पाठ्यक्रम हो एक दूसरे से कनेक्टेड हो। अब ऐसा नहीं है कि क्लास सेवेंथ में हिंदी आपने दे दिया महाभारत रामायण पढ़ने के लिए और जो उसका साइंस है वो आपने नाइन टेन का उठा के दे दिया। हर एक चीज़ जो है एक दूसरे से कनेक्टेड होनी चाहिए। शिक्षण की विशिष्ट विधि, जो मेथड यूज़ किया जा रहा है वो सही तरीके का होना चाहिए। अध्ययन के अन्य विषयों से भिन्न अद्वितीय एवं विशिष्ट लक्ष्य एवं उद्देश्य। शिक्षा का लक्ष्य जहां शारीरिक गतिविधियों के माध्यम से बालक के संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास कर शरीर, मन और आत्मा में पूर्णता लाना है, वहीं इसके उद्देश्यों में जैविक शिक्षा, मनोगतिक शिक्षा, बौद्धिक शिक्षा एवं चारित्रिक शिक्षा मुख्य रूप से उल्लेखनीय है। ठीक है, तो ये आपके हो गए तीसरे नंबर क्वेश्चन। ये उतना आता नहीं है बट फिर भी अगर शॉर्ट में पूछेगा तो पूछेगा ये क्वेश्चन। अब यहाँ देखते हैं फोर्थ नंबर, शिक्षा का उद्देश्य। ये क्वेश्चन जो है आपका पहले नंबर वाले क्वेश्चन के साथ देता है, यानी कि शिक्षा क्या है, शिक्षा की परिभाषा लिखे और शिक्षा के उद्देश्य लिखें। ठीक है, तो विभिन्न दार्शनिक समाज सुधारकों तथा शिक्षा मित्रों ने व्यक्ति तथा समाज की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के विभिन्न उद्देश्य को निर्धारित किया है। पहला है ज्ञान अर्जन का उद्देश्य। पहला उद्देश्य क्या रखा है शिक्षा का कि हमें ज्ञान प्राप्त हो, ठीक है, हम प्राप्त करें। दूसरा है सांस्कृतिक विकास का उद्देश्य, जो हमारा कल्चरल डेवलपमेंट है वो हो। तीसरा जो बोला गया है चरित्र निर्माण का उद्देश्य या चरित्र विकास, कैरेक्टर का जो है निर्माण हो, मतलब सही गलत ये सभी चीज़ें समझे। फिर है चौथे नंबर पर आता है जीविकोपार्जन का उद्देश्य, यानी व्यवसायिक, मतलब कि पढ़ाई खत्म होने के बाद बच्चा ऐसा बन सके कि वो अपना और अपने परिवार का जो है गुजारा खुद से कमा कर कर सके, ऐसी शिक्षा उसको दी जाए। फिर है सम विकास का उद्देश्य, मतलब कि उसमें जो है इक्वली डेवलप हो सब सभी चीज़ें। नागरिकता का उद्देश्य है, पूर्ण जीवन का उद्देश्य, शारीरिक विकास का उद्देश्य, अवकाश के सदुपयोग का उद्देश्य, समायोजन का उद्देश्य, अनुकूलन का उद्देश्य।
समायोजन के उद्देश्य से मतलब है एडजस्टमेंट। हर सिचुएशन में, हर जगह पे, हर प्लेस पे वो अपने आप को ढाल सके उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग, वो होता है समायोजन का उद्देश्य। आत्मा अभिव्यक्ति का उद्देश्य, आत्मा अनुभूति का उद्देश्य, ये सारी चीज़ें जो हैं बारह पूरे उद्देश्य हैं। पहला देखिए, ज्ञान अर्जन का उद्देश्य क्या है, इसको डील किया गया है। शिक्षा में ज्ञान अर्जन के उद्देश्य के प्रतिपादक सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, दांते तथा बेकन आदि आदर्शवादी सांप्रदायिक विद्वानों ने किया है। इन सभी का मानना है कि ज्ञान से ही सभी मनुष्य का संपूर्ण विकास होता है। वह ज्ञान से ही अपने जीवन में सुखी से एवं शांतिपूर्ण पूर्वक अपना जीवन व्यतीत करता है। जैसे मैंने आपको बताया कि आपको बस ये पॉइंट याद करना है, आप इसको अपने तरीके से लिख सकते हो, अगर ये लिखना चाहते हो तो भी लिख सकते हो, लेकिन आप अपने तरीके से भी लिख सकते हो एक्सप्लेनेशन। दूसरा है सांस्कृतिक विकास का उद्देश्य। शिक्षा, पहले मैं आपको इसका मतलब समझा देती हूँ, ठीक है। सांस्कृतिक विकास का मतलब क्या होता है ना, हमें ये बताया जाता है कि शिक्षा के द्वारा हमारा जो एसेट्स है, मतलब हमारी जो पुराने टाइप से, पुराने टाइम से जो चली आ रही धरोहर है, उन सारी चीज़ों को हम अपने आने वाले जनरेशन को, आने वाले नए जनरेशन को ट्रांसफ़र करते हैं। तो ये कहा जाता है कि शिक्षा के माध्यम से हम अपने संस्कृति, हम अपने कल्चर को जो है नेक्स्ट जनरेशन को ट्रांसफ़र कर पाएँ। देखिए इसको हिंदी में यहाँ पे लिखा है, शिक्षा का उद्देश्य हमारी संस्कृति को बचाना तथा उसका विकास एवं उन्नति करना भी है। संस्कृति शब्द का अर्थ अलग-अलग देशों में अलग-अलग तरह से बताया जाता है। जैसे कहीं वहाँ के रहन सहन, आचार विचार आदि को संस्कृति बताई जाती है, तो कहीं सिगरेट, शराब एवं युवा आदि को आदि को संस्कृति के अंतर्गत शामिल किया जाता है। किसी देश में संगीत, वहाँ की कला, संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज आदि को संस्कृति में शामिल किया जाता है। कुछ देशों में संगीत, कला, वस्तु कला, साहित्य में रुचि रखना एवं चरित्रवान बनाना आदि संस्कार संस्कृति के रूप से आते हैं। तो एक्चुअली में यही जो है संस्कृति के रूप से आते हैं। ये काफ़ी लंबा है, लेकिन आप देखिए मैंने जो आपको लास्ट में बताया वही दिया हुआ है। इस प्रकार संस्कृति का अर्थ है संपूर्ण सामाजिक संपत्ति से जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होती रहती है, उसी को बोलते हैं संस्कृति। तीसरा है चरित्र निर्माण का उद्देश्य या चरित्र का विकास। अब इसका मतलब क्या है, चरित्र का मतलब क्या लगाते हैं, कैरेक्टर का मतलब क्या लगाते हैं, आंतरिक दृढ़ता और एकता। मतलब हम अंदर से हमारा will power जो है वो स्ट्रांग हो और हम जो है यूनिटी बना करके रखें, उसको हम चरित्रवान बोलते हैं। चरित्रवान व्यक्ति अपने जीवन में जो भी कार्य करता है वो उसके आदर्शों से तथा सिद्धांतों के अनुसार होता है। शिक्षा का उद्देश्य यह होना चाहिए कि मानव प्रवृत्तियों का परिमार्जन हो, जिसके जिससे उसके आचरण नैतिक बन जाए। वो होता है चरित्र, जिसमें नैतिकता होती है, जिसमें सही गलत का नॉलेज होता है।
ठीक है, तो इन सारी चीज़ों का डेवलपमेंट जो है वो शिक्षा का उद्देश्य होता है। एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना भूल गई हूँ, रुकिए, ये जब आता है ना ये इस तरह का क्वेश्चन कि शिक्षा का उद्देश्य, तो ये जैसे मैंने आपको यहाँ पे बारह पॉइंट ऐसे ही लिख दिया ना, अब आप इसमें क्या कर सकते हो बताऊँ, जो मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि थोड़ा सा आप अपने आंसर को प्रेजेंटेबल बना सकते हो। यहाँ पे आप एक बड़ा सा सर्कल बनाएंगे, ठीक है, ये मेरा सर्कल हुआ नहीं बट आप तो सर्कल बना लेंगे, है ना। सर्कल बना करके यहाँ पे लिखिएगा शिक्षा के उद्देश्य, यहाँ पे आप लिख दीजिएगा, सॉरी मेरा थोड़ा सा इसमें हाथ नहीं बैठ रहा है, शिक्षा, और यहाँ लिखिए उद्देश्य, ठीक है, ठीक है, ये आपने लिख दिया। अब एक नंबर इस तरह से एक नंबर लिखिए, जो एक नंबर था हमारा क्या, ज्ञान अर्जन का उद्देश्य, यहाँ पे लिख दीजिए ज्ञान अर्जन का उद्देश्य। दो नंबर लिखिए, दो नंबर क्या दिया हुआ था, सांस्कृतिक विकास का उद्देश्य, तो यहाँ पे लिख दीजिए सांस्कृतिक विकास का उद्देश्य। तीन नंबर, ठीक है, इसी तरह से चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, इस तरह से सर्कल बनाकर इसके उद्देश्यों को यहाँ लिख दीजिए, तो वो आपका आंसर जो है अट्रैक्टिव बनेगा, और वो अट्रैक्टिव आंसर बनेगा तो मार्क्स अच्छा मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो आइए चरित्र निर्माण से समझ गया जिसमें सही गलत के बारे में पता हो। चौथा जो पॉइंट है जीविकोपार्जन का उद्देश्य, सर्वाइवल। इस दुनिया में अगर आपको सर्वाइव करना है तो आपको आ, वो स्किल आना चाहिए, वो एक तरह का जो है नॉलेज है जो आपके पास होना चाहिए। वो आपको किताब पढ़ने से नहीं आएगा, आप किताबी कीड़ा बन जाओगे तो नहीं आएगा, उसके लिए भी एक स्किल होता है। शिक्षा को केवल ज्ञान और संस्कृति से ही नहीं ही अलंकृत करना उचित नहीं है। शिक्षा का उद्देश्य व्यावसायिक भी होना चाहिए। वर्तमान युग में व्यक्ति के समक्ष जीविका का समस्या प्रमुख समस्या है। रोटी, कपड़ा और मकान का यह एक प्रमुख समस्या है। अगर व्यक्ति स्वयं के लिए शिक्षा ग्रहण करने के बावजूद भी यह सभी प्राप्त नहीं कर सकता तो उनकी शिक्षा व्यर्थ है, है ना। तो जीविकोपार्जन कर पाए। सम विकास, शिक्षा के सम विकास का उद्देश्य का अर्थ है कि प्रत्येक बालक की शारीरिक, मानसिक, भावात्मक, कलात्मक, नैतिकता, सामाजिक सभी तरह के विकास समान रूप से हो पाए, इसी को बोलते हैं सम विकास। सिक्स नंबर है नागरिकता का उद्देश्य। जनतंत्र में जनतंत्र में या प्रजातंत्र में बालक को सभ्य, ईमानदार नागरिक बनाना आवश्यक है।
इस उद्देश्य के अनुसार शिक्षा की व्यवस्था इस प्रकार से की जानी चाहिए कि प्रत्येक बालक में इन सभी गुणों, रुचियों, योग्यताओं तथा क्षमताओं के अनुसार विकास हो पाए। तो आप समझ रहे हैं कि शिक्षा के अनुसार बच्चों को उनको सही नागरिकता क्या होती है, एक सही सिटीजनशिप क्या होता है, उसको ज़रूर बताया जाए, वो सारे गुण, वो सारे क्वालिटीज़ उसको ज़रूर दिए जाए। पूर्ण जीवन का उद्देश्य, शिक्षा का उद्देश्य जीवन को पूर्णता प्रदान करने पर बल दिया जाता है। शिक्षा के द्वारा व्यक्ति के जीवन में विभिन्न अंगों का विकास इस प्रकार से होना चाहिए कि वह अपने भावी जीवन की समस्त समस्याओं को आसानी से सुलझा सके। ठीक है, यहीं तक चाहें तो आप लिखेंगे। तो ये होता है पूर्ण जीवन का उद्देश्य, मतलब कि उसके लाइफ में आने वाली जो भी समस्याएं हों वो खुद से उसको टैकल कर पाए, खुद से जो है उसको हैंडल करे और उसको उसका समाधान ढूंढ पाए, उसको बोलते हैं पूर्ण जीवन का उद्देश्य। शारीरिक विकास का उद्देश्य, बालक की शिक्षा इस प्रकार की होनी चाहिए जिसको प्राप्त करके उसका शरीर स्वस्थ, सुदृढ़, सुंदर एवं बलवान बन जाए। उसको पता हो कि क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, किस तरह से वो स्वस्थ रहेगा, ये सारी चीज़ों का जो है उसे नॉलेज होना चाहिए। अवकाश के सदुपयोग का उद्देश्य, अवकाश, यहाँ आकाश लिखा गया है, ये अवकाश होगा। अवकाश का मतलब होता है कि जब आप खाली बैठे रहें तो ऐसा नहीं कि हाथ पर हाथ धर के बैठे हैं या कुछ और कर रहे हैं, देख रहे हैं, टाइम पास ना करें। जहाँ भी आपको खाली समय मिले उसका किस तरह से आप सदुपयोग कर सकते हैं अपने लाइफ को बेटर बनाने में, वो वो सारी चीज़ें आपको सिखाई जाए। ये सभी चीज़ें जो है आपको शिक्षा के द्वारा ही मिलता है। <clears throat> दस नंबर आपका है किसी भी परिस्थिति या वातावरण के समायोजन का उद्देश्य या अनुकूलन। मतलब कि कोई भी सिचुएशन में आप फंस जाएं तो उस सिचुएशन में आप जो है एडजस्ट करें। ऐसा ये एडजस्टमेंट वाली जो क्वालिटी होती है ये बहुत कम लोगों में पाई जाती है, लेकिन ये होनी चाहिए। शिक्षा के माध्यम से ही आपको आएगा। आप ऐसे सिचुएशन में भी जा सकते हो जो आपके लिए वर्स्ट से वर्स्ट है, लेकिन उस सिचुएशन में आप किस तरह से डील करते हो, किस तरह से उसमें अपने आप को समायोजित कर पाते हो, ये आपके ऊपर है। तो समायोजन बहुत ज़रूरी होता है। फिर है आत्म अभिव्यक्ति का उद्देश्य। व्यक्तिवादी विचारकों ने आत्मा अभिव्यक्ति तथा आत्मा प्रकाशन का समर्थन किया है। आत्म प्रकाशन का अर्थ है मूल प्रवृत्तियों को स्वतंत्र रूप से व्यक्त करने का अवसर प्रदान करना। इस उद्देश्य के अनुसार बालक की मूल प्रवृत्तियों को इस प्रकार से विकसित किया जाना चाहिए कि वह उनको स्वतंत्र रूप से व्यक्त कर सके। देखिए, आत्म अभिव्यक्ति का मतलब क्या होता है कि आप अपने आप के अपने विचारों को, अपने सोच को, अपने तरीकों को सबके सामने प्रेजेंट कर पाओ और एक्सप्रेस कर पाओ। आत्म अभिव्यक्ति का मतलब जो है यही होता है, मतलब आप अपने आप के अपने सोच को जो है बेझिझक रख पाओ, तो ये होता है आत्म अभिव्यक्ति।
आत्मानुभूति का उद्देश्य, आत्मानुभूति अथवा आत्मबोध का अर्थ है प्रकृति, मानव अथवा परमपिता परमेश्वर को समझना। शिक्षा का उद्देश्य बालक का बालक का बालक आत्मिक विकास करना है, जिसे वो समाज के माध्यम से अपने सर्वोच्च गुण की अनुभूति, गुणों की अनुभूति कर सके। मतलब आत्मानुभूति का मतलब सेल्फ रियलाइजेशन, आपको अपने बारे में पता चले आपका क्या स्ट्रांग पॉइंट है, क्या वीक पॉइंट है, आप उसको समझ पाओ और उसके अनुसार काम कर पाओ, और जो वीक पॉइंट है उस पर काम करके उसको भी स्ट्रांग बनाओ। तो इस तरह से होता है आत्मानुभूति का उद्देश्य, और ये शिक्षा से ही प्राप्त होता है। तो ये आपके हो गए उद्देश्य, जो चौथा नंबर क्वेश्चन था। अब आता है शिक्षा के व्यक्तिगत उद्देश्य का अर्थ। ये अलग से क्वेश्चन आता है, याद रखिएगा। <coughs> ये क्वेश्चन आता है कि शिक्षा के व्यक्तिगत और सामाजिक उद्देश्य क्या है। तो ये ज़्यादा नहीं जाएगा, थोड़ा सा है। शिक्षा का व्यक्तिगत उद्देश्य एक प्राचीन उद्देश्य है। इस उद्देश्य के सार्थक समाज की अपेक्षा व्यक्ति को बड़ा मानते हैं। उसका विश्वास है कि व्यक्तियों के बिना समाज कोरी कल्पना है। व्यक्तियों ने ही मिलकर अपने हितों की रक्षा करने के लिए समाज की रचना की है तथा समय समय पर संस्कृति, सभ्यता एवं विज्ञान के क्षेत्रों में भी अपना अपना योगदान दिया है। तो ये व्यक्तिगत उद्देश्य होते हैं जिसमें कि इंसान जो है अपने लिए नहीं, अपने कम्युनिटी के लिए, अपने समुदाय के लिए काम करता है। इस योगदान के फलस्वरूप ही सामाजिक प्रगति का क्षेत्र बड़ा और बढ़ता चला जा रहा है। दूसरे शब्दों में अगर कहें तो व्यक्ति के विकास से ही समाज का विकास हुआ है तथा दिन प्रतिदिन हो रहा है। अतः शिक्षा को व्यक्तिगत रुचियों, क्षमताओं तथा विशेषताओं का विकास करना चाहिए। अब देखिए इसके उद्देश्य क्या है। व्यक्तिगत उद्देश्य का संकुचित अर्थ है। संकुचित अर्थ में शिक्षा के व्यक्तिगत उद्देश्य को आत्म अभिव्यक्ति, बालक की शक्तियों का सर्वांगीण विकास तथा प्राकृतिक विकास आदि नामों से पुकारा जाता है। इस अर्थ में उद्देश्य प्रकृतिवादी दर्शन पर आधारित है। इसके प्रतिपादक का अटल विश्वास है कि समाज की अपेक्षा व्यक्ति बड़ा है, अतः उनकी धारणा है कि परिवार, समाज, राज्य तथा स्कूलों को बालक की व्यक्तिगत शक्तियों को विकसित करने के लिए स्थापित किया गया है। ठीक है, इस तरह से ये व्यक्तिगत है, आप देख लेंगे। ये आपको आएगा भी तो नोट्स लिखने के लिए आएगा, ये पॉइंट में नहीं है। ये आपका फिर दूसरा आ जाता है शिक्षा के सामाजिक उद्देश्य का अर्थ क्या है। शिक्षा के सामाजिक उद्देश्य, शिक्षा के सामाजिक उद्देश्य का जन्म शिक्षा के व्यक्तिगत उद्देश्य की प्रतिक्रिया के परिणाम स्वरूप हुआ। इस उद्देश्य के समर्थक व्यक्ति की अपेक्षा समाज को ऊंचा मानते हैं। देखिए, जो मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा बता दूं, कुछ लोग जो है शिक्षा के व्यक्तिगत, व्यक्तिक यानी कि व्यक्तिक वाले चीज़ों को जो है ऊपर मानते हैं, कुछ लोग सामाजिक वाले चीज़ों को ऊपर मानते हैं। तो जो व्यक्तिगत वाले चीज़ों को ऊपर मानते हैं उनका ये कहना है कि समाज का जो निर्माण हुआ है वो पर्टिकुलर व्यक्तियों के लिए हुआ है, तो इस, इसलिए इसके नियम जो है डे बाय डे या टाइम टू टाइम जो है चेंज होते रहना चाहिए। और जो सामाजिक उद्देश्य है उस वो ये मानते हैं कि समाज जो है व्यक्तियों से कहीं ऊंचा है और इसको सही तरीके से चलाने के लिए इसके अपने नियमों का पालन होना ज़रूरी है। ठीक है, तो इस तरह से सामाजिक हो गया। अभी इसमें हम देखेंगे शिक्षा का उद्देश्य व्यक्तिगत चरित्र गठन के साथ साथ बालकों को सच्चा सामाजिक प्राणी तथा नागरिक बनाना है। समाज एक महान शरीर के समान है। जिस प्रकार शरीर से जिस प्रकार से शरीर की आवश्यकताओं को पूरा होने से उसके सब अंग लाभ उठाते हैं, उसी प्रकार समाज की आवश्यकताओं के पूरा होने पर प्रत्येक व्यक्ति का जीवन निर्भर करता है। मतलब किस तरह से समाज जो है इम्पॉर्टेंट है वो आपको बताया गया है। ये क्वेश्चन देख लीजिएगा, मे भी आ जाए। अब आपका यूनिट टू से जो क्वेश्चन आता है वो है दर्शन का अर्थ यानी कि फिलॉसफी। फिलॉसफी से क्वेश्चन एक रहेगा, जैसे कि एजुकेशन से क्वेश्चन रहेगा वैसे फिलॉसफी से क्वेश्चन रहेगा। तो पहले तो हम फिलॉसफी का जो है मीनिंग समझेंगे। दर्शन अंग्रेजी भाषा के फिलॉसफी शब्द का रूपांतर है। इस शब्द की उत्पत्ति ग्रीक के दो शब्दों यानी फिलॉस तथा सोफिया से हुई है। फिलॉस का अर्थ क्या है? प्रेम अथवा अनुराग, और सोफिया का अर्थ है ज्ञान, यानी कि प्रेम और अनुराग से प्राप्त ज्ञान, राइट। इस प्रकार फिलॉसफी अर्थात दर्शन का शाब्दिक अर्थ ज्ञान, अनुराग अथवा ज्ञान का प्रेम है। ज्ञान तथा सत्य की खोज करना तथा उसके वास्तविक स्वरूप का प्रयोग करने वाले व्यक्ति को दार्शनिक कहा जाता है। अब यहाँ पे हम देखेंगे दर्शन का विशिष्ट अर्थ। एक्चुअली में फिलॉसफी का क्या अर्थ है, दर्शन का क्या अर्थ है हिंदी में। विशिष्ट तथा अधिक प्रत्यक्ष रूप में दर्शन का अर्थ अमूर्त चिंतन करने के उस प्रयास से है जिसके द्वारा आत्मा, ईश्वर, प्रकृति तथा संपूर्ण जीवन का रहस्य उद्घाटन किया जाता है। देखिए, फिलॉसफी या दर्शन से मैं एक ही बात बोलूँगी कि अगर मेरी लाइफ की फिलॉसफी है तो मैं उसी चीज़ को, मेरा देखने का तरीका अलग होगा, आपका देखने का तरीका अलग होगा। जैसे हमने चार वाद पढ़े हैं ना, आदर्शवाद, प्रयोजनवाद, प्रकृतिवाद एंड यथार्थवाद। तो उन चारों वाद में आ, प्रकृ इसको भगवान को या फिर इस पृथ्वी को, इस संसार को देखने का तरीका अलग अलग है। कोई कहता है कि ईश्वर ने बनाया है, कोई कहता है प्रकृति ने बनाया है, तो किसी के अनुसार ये संसार जो है एक वस्तु है और किसी के अनुसार जो है ये संसार ही संसार है, जो दिख रहा है वही सही है, ये जो प्रत्यक्ष है वही सही है। तो इस तरह से हर चीज़ में फिलॉसफी के अकॉर्डिंग हर चीज़ को देखने का पर्टिकुलर एक नज़रिया, एक तरीका होता है। तो इसी तरह से यहाँ पे जो बोला गया है कि ये आत्मा, ईश्वर, प्रकृति तथा संपूर्ण जीवन का रहस्य उद्घाटन किया जाता है। मतलब कि दर्शन में जो है सभी चीज़ों का रहस्य, आप संसार को किस तरह से देखते हो, ईश्वर आपके लिए क्या है, प्रकृति आपके लिए क्या है, आत्मा क्या है, तो ये ये सारी जो रहस्यमयी जो बातें हैं, इन सभी चीज़ों को जो है निकाला जाता है दर्शन के द्वारा। इस दृष्टि से मनुष्य क्या है, जीवन क्या है, वास्तविकता जीवन का उद्देश्य क्या है, ये सारी चीज़ें, ये सारे क्वेश्चंस का आंसर जो है मिलता है। इस संसार की प्रकृति क्या है, सूर्य, चंद्रमा तथा नक्षत्र आदि का उद्गम स्थान कौन सा है, व्यक्ति संसार में क्यों आया है, ईश्वर का स्वरूप क्या है, मृत्यु क्या है, क्या मानव जीवन तथा प्रकृति से परे कोई और लोक है तथा <clears throat> मृत्यु के पश्चात कोई और जन्म होगा। ये सारे जो अद्भुत काइंड ऑफ क्वेश्चन है ना, जिसको अभी तक साइंस की तरफ से पूरी तरीके से जवाब नहीं मिल पाया है, या मिला भी है तो भी सोच जो है, जो देखने का तरीका है लोगों का, वो अलग है। उसका आंसर हमें फिलॉसफी से, दर्शन से प्राप्त होता है। अब आइए दर्शन का जो है मेन यहाँ पे देखेंगे। दर्शन ऐसी सबसे जटिल समस्याओं का कठिन, अनुशासित तथा सावधानी के साथ किया हुआ विश्लेषण है जिनका मानव ने कभी अनुभव किया हो। आपने खुद अनुभव किया है, आपने संसार को देखा है, आप आप ईश्वर को मानते हो नहीं मानते हो, आपका पर्सनल अनुभव है, एक्सपीरियंस है। उन सभी चीज़ों को खोजना और उसका एनालिसिस करना, उसका विश्लेषण करना, उन समस्याओं का जो है समाधान निकालना, ये दर्शन है। बस दर्शन को समझ लीजिए ये क्या है। जितने भी अद्भुत काइंड ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, प्रश्न होते हैं, उनका उत्तर जो है वो दर्शन में मिलता है। अब हम यहाँ पे, ये तो हमारा हुआ कि दर्शन के बारे में कॉमन फैक्ट क्या है। अब हम दर्शन की परिभाषा देखेंगे तो <clears throat> इसमें से पांच परिभाषा आप लोग बस याद कीजिएगा, इतना ज़्यादा नहीं। जे एस रॉस ने क्या बोला है, फिलॉसफी और शिक्षा एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। फिलॉसफी सैद्धांतिक पक्ष है और शिक्षा उसका व्यवहारिक। फिलॉसफी जो दर्शन है वो थियोटिकल चीज़ें हैं, ठीक है, और हमारा जो एजुकेशन है वो प्रैक्टिकल चीज़ है। कितना अच्छी तरीके से इन्होंने बातें बोली हैं, बिल्कुल सही है। सेलर्स ने क्या बोला है, फिलॉसफी विषय विज्ञानों का संकलन है, जैसे ज्ञान मीमांसा, तर्कशास्त्र, नीति शास्त्र, सृष्टि शास्त्र और सौंदर्य शास्त्र, तथा साथ ही एक समुचित सर्वेक्षण भी है। बर्ट्रेंड रसेल के अनुसार फिलॉसफी भी अन्य अध्ययन विषयों की भांति एक ज्ञान की खोज के प्रति प्रयास है, बिल्कुल सही है भी। हक्सले हक्सले ने बोला है, मनुष्य अपने जीवन दर्शन तथा संसार के विषय में अपने अपने धारणाओं के अनुसार जीवन व्यतीत करता है। मैं इस बात से बिल्कुल मानती हूँ कि हर किसी को अपने जीवन को देखने का तरीका अलग अलग होता है और अपने कॉन्सेप्ट के अनुसार, अपनी धारणाओं के अनुसार जो अपना जीवन जीते हैं वही उनकी फिलॉसफी है।
हर किसी के लाइफ की फिलॉसफी अलग होती है, जीवन को, उसके लाइफ को, जीवन को, लाइफ को देखने का तरीका अलग होता है, वही उसकी लाइफ की फिलॉसफी है। ठीक है, जॉन डीवी ने क्या बोला है, जब भी हम दर्शन का गंभीरता से चिंतन करेंगे तभी उसके ज्ञान का प्रभाव जीवन पर पड़ेगा। पांच मैंने करवाया, इसमें नीचे देख लीजिएगा, जो आप लोगों को इजी लगे वो कीजिएगा। अब आइए शिक्षा, इसमें दर्शन के अकॉर्डिंग शिक्षा क्या है। जो हमने देखा, शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, अनुभाविक विकास से इसमें अभिवृद्धि होती है, इस प्रकार वह जीवन का साध्य है। इस प्रकार शिक्षा दो कार्य करती है। शिक्षा मानव की प्रकृति, साथियों की प्रकृति तथा विश्व की प्रकृति के साथ समन्वय का प्रयास करती है। शिक्षा मानव की शारीरिक, मानसिक, आत्मिक सभी शक्तियों का व्यवस्थित विकास है, जिन्हें वो अपने व समाज के हित में प्रयुक्त करता है। देखिए, एडलर एंड बटलर ने का कह दिया है। दर्शन और शिक्षा का आप लोगों को मतलब समझ में आ गया। दर्शन का आपने यहाँ देखा, शिक्षा का ये देखा, इन दोनों में कनेक्शन यही है। अब हम देखेंगे जो हमें देखना है दर्शन की विशेषताएं, फिलॉसफी की कैरेक्टरिस्टिक्स। ये क्वेश्चन आता है। पहला है अनुभवों तथा परिस्थितियों के अनुसार दर्शन। देखिए विशेषताएं आया है तो ये आपको क्वेश्चन में प्रकृति के रूप में भी आ सकता है कि दर्शन की प्रकृति क्या है ये बताइए, या दर्शन के विशेषता क्या है ये बताइए। दर्शन की पहली विशेषता यह है कि इसका जन्म अनुभव तथा परिस्थिति के अनुसार होता है, जो एक्सपीरियंस है उसके अकॉर्डिंग होता है। यही कारण है कि संसार के भिन्न भिन्न व्यक्तियों ने समय समय पर अपने अपने अनुभवों तथा परिस्थितियों के अनुसार भिन्न भिन्न प्रकार के जीवन दर्शन को अपनाया है। उन्होंने अपने अपने दर्शन में केवल सैद्धांतिक रूप से ही विश्वास नहीं किया, अपितु उसको कार्य रूप में परिणत भी किया है तथा उसको लिखित अथवा भाषित रूप में दूसरे लोगों तक पहुंचाने के लिए अथक प्रयास किए हैं। देखिए ये जो दर्शन है वो हर किसी के लाइफ में अपने अपने तरीके से आता है। जिसके लाइफ में जैसा एक्सपीरियंस, जैसा सिचुएशन आता है, उसके लाइफ की फिलॉसफी वैसे ही बन जाती है। अब जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं बताऊं, एक बच्चा है, उसके लाइफ में छोटे ही में, उस छोटा है वो उसी टाइम में उसके लाइफ में बहुत बड़ी ट्रेजेडी हो जाती है। वो बहुत कुछ देख लेता है अपने एज में, तो उसकी लाइफ की फ़िलॉसफी अलग हो जाएगी। उसको ऐसा लगेगा कि ये सब कुछ नहीं है, या तो वो हार मान जाएगा या फिर वो सिचुएशन को लड़ेगा, फाइट करेगा और आगे बढ़ेगा। तो अगर वो हार मान जाएगा तो उसकी लाइफ की फ़िलॉसफी अलग हो गई, मतलब हारने वाली हो गई या फिर बोले तो डिसअपॉइंटमेंट वाली हो गई। अगर वो फाइट बैक करेगा तो उसकी फिलॉसफी लड़ने वाली हो गई कि हर चीज़ को हम लड़ करके ले सकते हैं, जीत सकते हैं। तो इस तरह से वो सिचुएशन पे डिपेंड करता है, एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है, आप किस तरह से उस सिचुएशन को अपने एक्सपीरियंस में लेते हो उस पे डिपेंड करता है। ठीक है, दूसरा देखेंगे दर्शन तथा विज्ञान।
दर्शन की दूसरी विशेषता यह है कि इसका विज्ञान से घनिष्ठ संबंध होता है। विज्ञान हमें वास्तविकता से परिचित करता है, अतः विभिन्न विज्ञानों द्वारा प्रस्तुत की हुई वास्तविकताएं जिनका संबंध बालक की प्रकृति तथा वातावरण से है, दर्शन की अपरिपक्व सामग्री है। यदि जीवन की वास्तविकताओं को ज्ञान नहीं होगा तो दर्शन के लिए सत्य की खोज करना कठिन हो जाएगा। तो यहाँ पे दर्शन यानी फिलॉसफी एंड साइंस में जो घनिष्ठ संबंध बताया गया है, जिस तरह से हम साइंस में खोज करते हैं उसी तरह से हम दर्शन में खोज करते हैं। दर्शन में हम लाइफ के रियल चीज़ों को खोज करते हैं, उसी तरह से विज्ञान में हम लाइफ के वैसे चीज़ों को खोज करते हैं और उसका प्रूफ निकालते हैं। तो दोनों में घनिष्ठ संबंध है। अब <clears throat> ये आपकी हो गई विशेषता। अब देखेंगे दर्शन तथा शिक्षा में संबंध। दर्शन तथा शिक्षा की अलग-अलग व्याख्या व्याख्या करने से यह स्पष्ट हो जाता है कि दोनों का लक्ष्य व्यक्ति को सत्य का ज्ञान कराना तथा उसके जीवन को विकसित करना है। ऐसी दशा में यह कहना उचित ही होगा कि दर्शन तथा शिक्षा का घनिष्ठ संबंध ही नहीं है, अपितु दोनों एक दूसरे पर आश्रित हैं। देखिए, दर्शन तथा शिक्षा का संबंध ये पूछता है, तो जब भी ये क्वेश्चन पूछे तो आप ये बता दीजिएगा कि दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेबल है, आश्रित हैं। कैसे? जैसे अभी हमने देखा ना कि दर्शन जो है थियोटिकल चीज़ें हैं, ठीक है, और इसी का प्रैक्टिकल रूप जो है शिक्षा है। तो अगर हम सैद्धांतिक यानी थियोटिकल चीज़ कर लेते हैं और प्रैक्टिकल नहीं करते हैं तो क्या वो हमारे दिमाग में बैठेगा? तो अगर हम प्रैक्टिकल डायरेक्ट करने जाते हैं, थियोटिकल नहीं करने हैं, तो क्या हम प्रैक्टिकल कर पाएंगे? नहीं। तो इस तरह से ये एक दूसरे पे डिपेंडेबल है, एक दूसरे पे आश्रित होने वाला चीज़ है। निम्नलिखित पंक्तियों में हम दर्शन तथा शिक्षा के संबंध को स्पष्ट करने के लिए तथ्यों पर प्रकाश डाल रहे हैं। चलिए, किन कारणों से शिक्षा दर्शन पर आश्रित है? पहला, दर्शन जीवन के उस वास्तविक लक्ष्य को निर्धारित करता है जैसे शिक्षा को प्राप्त करना है। ये दर्शन ही बताता है कि हमारा जो लक्ष्य है जीवन का वो है शिक्षा को प्राप्त करना। शिक्षा एक चेतन तथा स्वैच्छिक ऐसी प्रक्रिया है जिसको उचित रूप से संचालित करने के लिए उचित मार्गदर्शन के शिक्षा अपने लक्ष्य को कदापि पर्याप्त प्राप्त नहीं कर सकती। दर्शन जीवन के वास्तविक लक्ष्य को निर्धारित करता है तथा उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए शिक्षा का उचित मार्गदर्शन भी करता है। ठीक है, ये हो गया। दूसरा पॉइंट है, दर्शन शिक्षा के विभिन्न अंगों को प्रभावित करता है। जो फिलॉसफी है शिक्षा के अंगों को प्रभावित करता है।
कुछ विद्वानों का मत है कि दर्शन का संबंध केवल सूक्ष्म बातों से ही है तथा शिक्षा का स्थूल तथा व्यवहारिक से, अतः दर्शन और शिक्षा दोनों अलग अलग हैं, इनका आपस में कोई संबंध नहीं है। कुछ विद्वान ऐसा मानते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ विद्वान ये मानते हैं ये दूसरे एक दूसरे पे डिपेंडेबल हैं। दर्शन और शिक्षा को अलग अलग बताना तथा ये कहना इन दोनों में कोई संबंध नहीं है, बहुत बड़ी भूल है। जो ये बोल रहे हैं कि दोनों अलग अलग है, ये गलत है। वस्तु स्थिति यह है कि दर्शन और शिक्षा का इतना घनिष्ठ संबंध है कि दोनों को किसी भी हालत में अलग नहीं किया जा सकता। यदि ध्यान से देखा जाए तो पता चलेगा कि उन विचित्र दार्शनिक विचारधाराओं का ही तो प्रभाव है जिन्होंने समय समय पर शिक्षा के विभिन्न अंगों को प्रभावित किया है या कर रही है तथा आगे भी करती रहेगी। समझ में आया? तीसरा है, महान दार्शनिक महान शिक्षा शास्त्री भी हुए हैं। जो फिलोसफर हैं वो शिक्षा शास्त्री भी हुए हैं, ऐसा है, क्योंकि उनको तो थियोटिकल चीज़ों का नॉलेज हो गया, अब उनको प्रैक्टिकल चीज़ें देनी हैं। तो वैसे भी हैं लोग जो अच्छे फिलोसफर रहे हैं और अच्छे शिक्षा शास्त्री भी रहे हैं। कौन है? हमारे देश के ही बहुत सारे हैं। इतिहास इस बात का साक्षी है कि प्रत्येक समय के महान दार्शनिक दार्शनिक ही महान शिक्षा शास्त्री भी हुए हैं। Plato, Socrates, Locke, Comenius, Rousseau, Froebel, Dewey, Gandhi, Tagore, Aurobindo Ghosh आदि महान दार्शनिक के उदाहरण इस बात की पुष्टि के ये प्रस्तुत किए जा सकते हैं। ये सब महान दार्शनिक महान शिक्षा शास्त्री भी हुए हैं। अब शिक्षा दर्शन, शिक्षा दर्शन का गत्यात्मक साधन है। किसी कार्य को पूरा करने के लिए दो बातों की आवश्यकता होती है, विचार अथवा योजना, प्रयोग अथवा व्यवहार। पहला तो विचार और योजना अगर हम देखें तो ये हमारा फिलॉसफी है, जिसमें हमारे सोच आते हैं, जिसमें हमारे सैद्धांतिक चीज़ें आती हैं, जिसमें हमारा प्लानिंग आता है, ये इसके द्वारा आता है। अब प्रयोग और व्यवहार की बातें करें तो ये एजुकेशन है, जो कि उसका यूज़ किया जाता है, बिहेवियर में लाया जाता है, उसको यूज़ में लाया जाता है। दर्शन योजना अथवा विचार पक्ष है तथा शिक्षा व्यवहार अथवा प्रयोगात्मक पक्ष है, जो मैंने आपको बताया, ठीक है, तो इसलिए गत्यात्मक साधन है। दूसरा है शिक्षा लक्ष्य को प्राप्त करने का एक साधन है। यदि दर्शन जीवन के लक्ष्य को निर्धारित करता है तो शिक्षा उस लक्ष्य को प्राप्त करने का साधन है। दर्शन जो है जीवन में हमें एक लक्ष्य देता है, और वो लक्ष्य क्या होता है? शिक्षा को पाना। लेकिन जो भी लक्ष्य मिले, अब ये देखिए, मान लीजिए ये फिलॉसफी है, वो हम लोगों को एक मोटो दिया, एक उद्देश्य दिया, उस उद्देश्य को पाने के लिए हम डायरेक्टली नहीं आ सकते हैं, हमें जो आना पड़ेगा जिस रास्ते से, उसको हम एजुकेशन कहते हैं।
तो जो लक्ष्य फिलॉसफी देता है लाइफ को, उस लक्ष्य को पाने के लिए हमें एजुकेशन की ज़रूरत होती है। फिर है शिक्षा के उद्देश्यों का वर्णन द्वारा निर्माण। शिक्षा का कोई ना कोई उद्देश्य अवश्य होता है, इसलिए शिक्षा का एक स्वउद्देश्य प्रक्रिया कहा गया है। ध्यान देने की बात यह है कि शिक्षा का प्रत्येक उद्देश्य जीवन के उद्देश्य पर आधारित होता है और जीवन का उद्देश्य अपने समय के दर्शन से प्रभावित होता है। तो देखिए, एजुकेशन का उद्देश्य हुआ और वो उद्देश्य जीवन से रिलेट करता है और जीवन को उद्देश्य कौन देता है? दर्शन। इस तरह से आप कैसे भी घूम कर जाएंगे तो ये दोनों जो है एक दूसरे से कनेक्टेड आपको मिलेंगे। यूरोप तथा भारत में शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण प्राचीन युग में ये दिया हुआ है। ये क्वेश्चन उतना नहीं आता है, लेकिन फिर भी मैं दे दी हूँ आपको, ताकि अगर आप लोगों को शॉर्ट में आ जाए तो आप देख लीजिएगा। हाँ, ये क्वेश्चन आता है, दर्शन तथा पाठ्यक्रम, फिलॉसफी और करिकुलम, ये आपको शॉर्ट में दे देगा या फिर आप लोगों को नोट्स लिखने के लिए देगा। <clears throat> पाठ्यक्रम के द्वारा किसी अमुक तथा सामान्य एवं संतुलित विचारधारा के अनुसार जीवन के लक्ष्य प्राप्त करने के लिए लोगों को विचार को परिवर्तित किया जाता है। अतः शिक्षा के उद्देश्य की भांति पाठ्यक्रम का निर्माण भी दर्शन के अनुसार ही होता है। दर्शन में शिक्षा पद्धति यानी फिलॉसफी एंड टीचिंग मेथड। दर्शन तथा शिक्षा पद्धतियों में घनिष्ठ संबंध होता है। यही कारण है कि समय समय पर बदलती हुई दार्शनिक विचारधाराओं के अनुसार शिक्षा पद्धतियों में भी परिवर्तन होता रहता है। देखिए, होता क्या है कि फिलॉसफी और जैसे टाइम चेंज हो रहा है, अब जैसे हमारे पेरेंट्स का या फिर हमारे ग्रैंड पेरेंट्स का टाइम देखिए और अभी का टाइम देखिए, दोनों में डिफरेंस है। तो उस समय जो फिलॉसफी थी वो अलग थी, आ, लोगों का अपने लाइफ को देखने का नज़रिया अलग था, अभी अलग है। तो दोनों सिचुएशन में अगर हम सेम टीचिंग मेथड यूज़ करें तो क्या वो एजुकेशन के लिए सही होगा? बिल्कुल नहीं। तो जिस तरह से दर्शन बदलते रहता है टाइम टू टाइम, वैसे ही शिक्षा पद्धति को भी बदलना पड़ता है। शिक्षा मेथड, जो एजुकेशन मेथड होता है, जो मैथोलॉजी होती है, उसको भी बदलना पड़ता है। वास्तविकता यह है कि किसी उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए जिस प्रणाली अथवा शिक्षा पद्धति का प्रयोग किया जाता है वह दर्शन से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकती। ठीक है, अब है दर्शन तथा अनुशासन। दर्शन तथा अनुशासन के स्वरूप को निश्चित करता है। दूसरे शब्दों में अनुशासन पर दार्शनिक विचारधाराओं का गहरा प्रभाव पड़ता है। वस्तु स्थिति यह है कि स्कूली अनुशासन का कठोर नियंत्रण पर आधारित होना चाहिए अथवा पूर्ण स्वतंत्रता पर, यह एक दार्शनिक समस्या ही है। यदि हम किसी देश तथा काल की सामाजिक, दार्शनिक तथा तत्कालीन राजनीतिक विचारधारा और स्कूल के अनुशासन का अध्ययन करें तो पता चलेगा कि स्कूल स्कूल का अनुशासन उस समय की विचारधाराओं के अनुरूप ही होता था। अब जैसे पहले के <laughs> फिलॉसफी थी लाइफ की, एकदम स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन्ड जो है रहना है, लेकिन अभी का जो आ, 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 दर्शन है या फिर जो डिसिप्लिन है वो स्ट्रिक्ट रहने के लिए नहीं बोला जाता है। बोला जाता है कि बच्चों के साथ आप फ्रेंडली रहिए, दोस्ती मित्र के साथ रहिए, उनको डांटिए डराइए मत, उनको समझाइए कि क्या चीज़ें उनके लिए क्यों ज़रूरी है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि दर्शन जैसे जैसे बदल रहा है वैसे वैसे डिसिप्लिन के मायने और डिसिप्लिन का तरीका भी बदल रहा है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, पहले जो अनुशासन था दमनात्मक था, बच्चों को डराने वाला, हिटलर वाला था। अब जो है प्रभावात्मक है, मतलब उनको प्रभाव में रख करके उनको समझा करके करना है। मुक्तियात्मक है यानी फ्रीडम वाला है। अब है दर्शन तथा पाठ्य पुस्तक, ये भी छोटा सा है, ये उतना नहीं आता है, लेकिन एक बार पढ़ लीजिएगा आप लोग जो मैंने आपको दे दिया है। दर्शन तथा शिक्षा, इससे क्वेश्चन एक रहेगा ही रहेगा, प्लीज़ पढ़ लीजिएगा, शॉर्ट में रहेगा ये क्वेश्चन, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ये शॉर्ट में रहेगा ही। तो ये आपके आज का जो है क्लास जो आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज का जो मैं क्लास आप लोगों के लिए दे रही हूँ ये मैंने बता दिया कौन कौन सी यूनिवर्सिटी के लिए है। लखनऊ, रज्जू भैया, आगरा बिहार, आगरा बिहार कंटेम्प्रेरी में आएगा और लखनऊ और रज्जू भैया जो है फिलोसफिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन जो है उसमें आएगा। तो जो भी क्वेश्चन आज करवाया गया प्लीज़ कीजिएगा, इसमें से तीन चार क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, दो तो दो या तीन तो मैं बोलूँगी लॉन्ग में ही आ जाएगा, तो आप लोगों का कुछ मार्क्स जो है यहाँ से सेव होगा। मैं नेक्स्ट क्लास में और ट्राई करूँगी आप लोगों के लिए क्लास लेकर के आने के लिए। सो फिर मिलूँगी, till then have a nice day.